उजयन्ता पैलिस जिसे त्रिपुरी में नुयूंगमा के नाम से भी चाना जाता है। त्रिपुरा सामराज्य का पूर्व शाही महल है। त्रिपुरा के शाही कल्चर के साथ-साथ माडिके राजवन्ष की गाथा को बया करता हुआ। उज्जन्ता पैलिस यहां के शांदार धरोहरों में शामिल है। सफेद संग मरमर से चमकता हुआ ये महल राजधानी अगरतला में स्थित है। महल का निर्मार्ट भले ही काफी सालों पहले हुआ हो। लेकिन इसकी खूप सूर्ती आज भी वैसे ही बरकरार है। आपको बता दे कि सन 1901 में राजा राधा किशोर मारिक के द्वारा महल का निर्मार्ट करवाय गया था। इंडो ग्रीक स्टाइल में बने इस महल के आसपास कई सारे छोटे छोटे बागभगीचे और मंदर भी हैं। में लक्ष्मी नारायन, उमा माहिश्वरी, काली और जगनात मंदर प्रमुक हैं। हलाकि अब इस महल का इस्तमाल कुछ समय तक राध्य की विधान सभा की बैठिकों के लिए किया जाता है। जो North East India का सबसे बड़ा म्यूजियम है। 800 एकर में फैले इस महल में सिंगा सनरू, तरबार हॉल, लाइबरेरी और रिसेप्शन हॉल है। इस खुबसूरत महल को अलेक्जेंडर मार्टन ने डिजाइन किया था। आपको महल में अलग-अलग जगों पर आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा। महल की खुबसूरती पर चार चांद लगाने का काम करते हैं म्यूजिकल फाउंटे जो मुख्यद्वार पर लगे हैं। कहा जाता है कि उस समय इसे बनवाने में लगभग 10 लाक रुपए खर्च हुए थे। इस महल की खास बात तो ये है कि इस महल का नामकरण रविंद्रना टैगोर ने किया था। म्यूजियम में 16 गैलरी हैं तो वहीं हर एक गैलरी में नौर्थ इस्ट के अलग-अलग जल्कियां देखने को मिलती हैं। प्रिप्रा के तेहवार 14 खास पूजनिय भगवान 20 पास की जातियां और मुख्य जिन जातियों के बारे में भी यहां देखने को मिलता है।